Hello friends, welcome to another video. Friends, आज की वीडियो में हम Chinese drama Lucky's First Love और The World Owes Me a First Love के एपिसोड 18 का स्टोरी एक्सप्लेनेशन करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप कुछ भी मिस ना करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना करें। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले let's watch this short intro. Heyu और याओचिंग अपना हार्ट ब्रेक सेलिब्रेट करने के लिए बाहर आते हैं। हेयू कहता है कि याओचिंग ने शाके का साथ देखकर उसे धोखा दिया है। याओचिंग पूछती है कि क्या अब हेयू को थोड़ा सुकून नहीं मिल रहा है। हेयू पूछता है कि उसे ये कैसे पता। याओचिंग कहती है कि उसे भी सुकून मिल रहा है क्योंकि उसने शाके का दिल जीतने के लिए बहुत कोशिश की है और अब उसे ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। दोनों दिल खोलकर ड्रिंक करने लगते हैं और ड्रिंक करते करते घर आ जाते हैं। हद से ज़्यादा ड्रिंक करने के कारण दोनों होश खो देते हैं और एक दूसरे को किस करने लगते हैं। अगली सुबह हेयू जब उठता है तो याओचिंग उसके बगल में सोई होती है। Xing Yun ऑफिस जाते वक्त कल की बात याद कर रही होती है। हेयू सोच ही रहा होता है कि याओचिंग को अब वो क्या कहे, तभी याओचिंग कहती है कि उसकी थोड़ी देर बाद मीटिंग है, तो अगर उससे ब्रेकफास्ट करना है तो वो जल्दी से आ जाए। याओचिंग ब्रेकफास्ट करने आ जाती है। हेयू खाने की बजाय पानी पीने लगता है तो याओचिंग कहती है कि वो तो ऐसे नर्वस हो रहा है जैसे वो उसे बांध के रखने वाली है। याओचिंग कहती है कि कल रात जो भी हुआ वो सिर्फ एक हादसा था। हेयू कहता है कि उन्हें कल रात के बारे में ठीक से बात करनी चाहिए। याओचिंग जाते वक्त रुक कर कहती है कि उसे ऐसे लोग बिल्कुल पसंद नहीं हैं जो उसे ड्रंक होने के वक्त की बातें याद दिलाएं। ये कहकर वो चली जाती है। Xing Yun ऑफिस आ जाती है तो उसे शाके के टेबल पे कैट वाली फिगरीन मिलती है। Xing Yun ये देखकर खुश हो जाती है और शाके की कॉफ़ी रखकर चली जाती है। ई Xing Yun को काम करता देख खुश होकर उसे हक करती है। Xing Yun कहती है कि उसे लगा था कि उसके जाने के बाद सब ठीक हो जाएगा, पर यहाँ पे तो सब उल्टा हो गया। Xing Yun ई से पूछती है कि अब तक बाकी लोग क्यों नहीं आए हैं। ई कहती है कि कई लोग जॉब छोड़ चुके हैं और अभी सिर्फ टंगवेन प्रोजेक्ट के लोग ही बचे हैं। ई बताती है कि एमी ने भी रिज़ाइन कर दिया है, यहाँ तक कि कुछ डायरेक्टर्स ने भी रिज़ाइन कर दिया है। इसीलिए इसमें एमी की गलती नहीं है क्योंकि वो सबको रिज़ाइन करता देख इतनी ज़्यादा नर्वस हो गई थी कि उसे लगने लगा था कि शायद उसे दोबारा मौका नहीं मिलेगा। ई कहती है कि वो भी आज दूसरी कंपनी में इंटरव्यू देकर आई है, लेकिन अब जब शाके की लकी चार्म वापस आ गई है तो अब वो कहीं नहीं जाएगी और यहीं पर उन सबके साथ रहेगी क्योंकि अब उसे यकीन है कि सब ठीक हो जाएगा। ये सुनकर Xing Yun उसे हग करती है। हेयू ने कॉमिक बुक रेंट पे ली होती हैं और आज उसे लौटाने की लास्ट डेट होती है क्योंकि वो बुक किसी और ने पहले से रिजर्व कर ली है, तो बुक स्टोर का ओनर उसे कॉल करके उसे आज बुक रिटर्न करने को कहता है। हेयू बुक ढूंढने लगता है, तभी उसे बेड पर याओचिंग का इयररिंग मिलता है। Xing Yun सभी कलीग्स के लिए स्नैक लाती है, उसे देखकर सब लोग खुश हो जाते हैं।
शाके मीटिंग से वापस आ जाता है तो शिंगयुन आकर उससे पूछती है कि आखिर कंपनी को प्रेसिडेंट सन के बाद दूसरा इन्वेस्टर क्यों नहीं मिला है। शाके पूछता है कि क्या वो यही पूछने के लिए इतनी जल्दी यहाँ आई है। शिंगयुन कहती है कि अभी यही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। शाके कहता है कि वो इन्वेस्टमेंट की चिंता ना करे और सिर्फ डंगवन प्रोजेक्ट को ठीक से हैंडल करे। शाके शिंगयुन को देखकर स्माइल करता है और उससे कल रात की बात करने वाला होता है। तभी शिंगयुन उसे बीच में ही रोक कर कहती है कि अभी उन दोनों को मिलकर टीआईजी को बचाना है, बाकी बातें वो दोनों बाद में डिस्कस कर सकते हैं। शिंगयुन जाते वक्त कहती है कि अब कंपनी की लकी चार्म वापस आ गई है तो अब सब जल्दी से ठीक हो जाएगा। शाके कहता है कि पहले तो शिंगयुन के पसंद नहीं था कि कोई उसे लकी चार्म बुलाए। शिंगयुन कहती है कि वो पहले की बात है, पर अब वो अपना लक टीआईजी में भी ज़रूर फैलाएगी। ये कहकर शिंगयुन चली जाती है। शिंगयुन एक एम्प्लॉय को कहते सुनती है कि एक बार उन्हें इन्वेस्टमेंट मिल जाएगी तो सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। हेयू बुक रिटर्न करने बुक स्टोर आ जाता है। हेयू बुक स्टोर के ओनर से पूछता है कि अगर ड्रंक होने के बाद कोई अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ सो जाए तो उसे क्या करना चाहिए। बुक स्टोर ओनर कहता है कि हेयू जैसे प्लेयर की कोई लड़की बेस्ट फ्रेंड है, इसका मतलब तो दो ही हो सकता है कि या तो उन दोनों के बीच में कोई भी फीलिंग्स नहीं है या फिर फीलिंग्स कुछ ज़्यादा ही गहरी है। अब स्टोरी पास्ट में जाती है। हेयू जब पहली बार याओचिंग से मिला होता है तब वो शाके को देख रही होती है। तो हेयू उससे कहता है कि शाके उसका फ्रेंड है। क्लास में हेयू याओचिंग को लाकर अपने और शाके के बीच में बैठा देता है और याओचिंग को शाके से बात करने को कहता है। तभी से उन दोनों में दोस्ती हो जाती है। अब स्टोरी प्रेजेंट में आती है। हेयू ये सब याद करके कहता है कि उसे भी नहीं पता कि अब तक वो दोनों सिर्फ फ्रेंड्स ही क्यों हैं। याओचिंग कैंडो प्रैक्टिस कर रही होती है, तभी शिंगयुन उससे मिलने आती है। याओचिंग शिंगयुन से पूछती है कि क्या वो शाके को लाइक करती है। शिंगयुन हाँ कहती है। शिंगयुन कहती है कि अभी वो ये बातें डिस्कस करने नहीं आई है क्योंकि इससे ज़्यादा ज़रूरी अभी टीआईजी को बचाना है, इसीलिए वो उससे मिलने आई है। हेयू पीछे से ये सब सुन लेता है। याओचिंग शिंगयुन को बताती है कि टीआईजी की पहली प्रॉब्लम ये है कि टीआईजी का ओनर शाके काफ़ी यंग है, तो ज़्यादा लोग उस पर यकीन नहीं करना चाहते हैं। और दूसरी प्रॉब्लम प्रेसिडेंट सन है, जिन्होंने शाके से बदला लेने के लिए सारे इन्वेस्टर्स को अपनी तरफ कर लिया है और जो शाके का साथ देना भी चाहते हैं उन्हें शाके अपने हाई स्टैंडर्ड्स के कारण चुन नहीं रहा है। शिंगयुन उसे ये सब बताने के लिए thanks कह के चली जाती है। शिंगयुन बाहर हेयू से मिलती है। हेयू कहता है कि उसने शिंगयुन की कई बातें सुन ली है, इसीलिए अब से वो उसे तंग नहीं करेगा। शिंगयुन बाय बोलकर चली जाती है। शिंगयुन घर आती है तो उसे पता चलता है कि उसकी नेबर मिसेज वांग घर खाली करके जा चुकी हैं। हेयू शिंगयुन की रिटर्न की हुई नेकलेस और याओचिंग का इयररिंग देख रहा होता है। हेयू इयररिंग देखकर याओचिंग को याद करने लगता है। शिंगयुन शाके को ऑफिस में ब्रश करते देख लेती है तो वो सोचती है कि शाके कहीं ऑफिस में ही तो नहीं सोता है।
डायरेक्टर ली शाके को कहते हैं कि वो उससे कुछ बात करना चाहते हैं। शाके कहता है कि डायरेक्टर ली जो भी फैसला लेंगे उसे मंजूर होगा। डायरेक्टर ली कहते हैं कि अब शिंगयुन वापस आ चुकी है, जिसके कारण स्टाफ खुश है और उन्हें पूरा यकीन है कि अब सब ठीक हो जाएगा। डायरेक्टर ली कहते हैं कि उन्होंने सालों पहले स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया था, जिसके कारण उनके पास अभी अच्छे खासे पैसे हैं, तो अगर शाके को कोई प्रॉब्लम ना हो तो वो शाके की हेल्प करना चाहते हैं। शाके कहता है कि उन्हें बस उनका साथ चाहिए, क्योंकि अगर सबका साथ होगा तो वो कंपनी की प्रॉब्लम खुद ही सॉल्व कर लेगा। हेयू को पता चलता है कि याओचिंग ने अपना ग्रुप चेंज करवा लिया है और अब वो हेयू की प्रोजेक्ट पार्टनर नहीं है। शाके ऑफिस में बैठकर शिंगयुन को देख रहा होता है, तो ये देखकर ई और डायरेक्टर ली स्माइल करते हैं। शिंगयुन को लेट तक काम करता देख शाके ऑफिस में ही उसके जाने का वेट कर रहा होता है, पर शिंगयुन शाके के जाने का वेट कर रही होती है। तभी शिंगयुन को घर से कॉल आ जाता है तो वो चली जाती है। शाके काम करते करते ऑफिस में ही सो जाता है। शिंगयुन जब सुबह आती है तो शाके को ऑफिस में सोता देख वो सोचती है कि कहीं शाके ने कंपनी के लिए अपना घर तो नहीं बेच दिया है। मीटिंग रूम में एक एम्प्लॉय कहती है कि उसे कुछ स्मेल आ रही है। शिंगयुन को लगता है कि कहीं शाके शावर लेना भूल तो नहीं गया है क्योंकि वो ऑफिस में रह रहा है। तभी एक एम्प्लॉय को टेबल के नीचे डस्टबिन रखा मिलता है जिसमें से स्मेल आ रही होती है। लंच में शिंगयुन शाके को किसी से कुछ बेचने की बात करते सुन लेती है, तो वो आकर उस इंसान से पूछती है कि वो दोनों क्या बातें कर रहे थे। तो वो उसे बताता है कि शाके ने अपना घर बेचा है। शाके को लगता है कि शिंगयुन उससे कुछ छुपा रही है, तो वो उससे पूछने आता है कि कहीं वो आजकल कोई डबल जॉब तो नहीं कर रही है। शिंगयुन मना करती है तो शाके पूछता है कि आजकल वो सीक्रेटली करती क्या रहती है फिर। शिंगयुन कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है। शाके कहता है कि कहीं वो हेयू से तो नहीं बात कर रही है छुपकर। शिंगयुन कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। शिंगयुन शाके को आज उसे घर ड्रॉप करने को कहती है। शाके उसे घर ड्रॉप करने आ जाता है तो शिंगयुन उसे ऊपर ले जाने लगती है और कहती है कि उसने सारा इंतजाम कर लिया हुआ है खुद ही। शाके रुक कर कहता है कि उसे नहीं पता था कि वो इतनी जल्दी उसे शादी करना चाहती है। शिंगयुन कहती है कि वो कुछ ज़्यादा ही सोच रहा है। शिंगयुन उसे अपने घर के बगल वाले घर में लाती है और कहती है कि उसे पता है कि शाके ने अपना घर बेच दिया है, इसीलिए वो रोज़ ऑफिस में सोता है। शाके पूछता है कि क्या वो उसे ये घर खरीदने को कह रही है। शिंगयुन मना करके कहती है कि इस घर की ओनर कुछ महीनों के लिए यूएस गई है, तो तब तक उनका घर खाली है, तो शाके यहाँ पे रह सकता है और उसे रेंट देने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ की ओनर रेंट नहीं चाहती हैं। शाके कहता है कि वो इतना बिजी है तो वो घर की सफाई कैसे करेगा। शिंगयुन कहती है कि वो सफाई खुद ही कर देगी। शिंगयुन कहती है कि वो शाके की हेल्प करने के लिए घर की सफाई कर सकती है। शिंगयुन उसे घर की चाबी देखकर बाय बोलकर चली जाती है। शिंगयुन की माँ उसे उस घर से आते देख लेती है। शाके अंदर आता है तो शिंगयुन ने सारा इंतजाम पहले से ही करके रखा होता है। शिंगयुन की माँ को जब पता चलता है कि बगल वाला घर शिंगयुन ने अपने बॉस के लिए रेंट किया है, तो वो कहती हैं कि जो उसे सैलरी देता है वो उसके लिए घर का रेंट क्यों भर रही है। शिंगयुन कहती है कि वो बस शाके की फ्रेंड की तरह हेल्प करना चाहती है और वैसे भी शाके ने उसकी आज तक बहुत हेल्प की है, तो वो शाके को रोज़ सोफ़ा पर सोते कैसे देख सकती है।
शिंगयुन की माँ कहती है कि वो उसकी बात समझ रही है, पर कहीं शाके कोई फ्रॉड तो नहीं है। शिंगयुन कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है। शिंगयुन कहने लगती है कि शाके भले ही बाहर से स्ट्रिक्ट लगता है, पर अंदर से वो बहुत अच्छा है और दूसरों की बहुत चिंता करता है और वो कंपनी के एम्प्लॉयज़ को जॉबलेस होने से बचाने के लिए दिन रात मेहनत भी कर रहा है। शिंगयुन की माँ कहती है कि वो शिंगयुन का साथ देगी, पर आगे से वो उससे कुछ छुपाए ना। शिंगयुन उन्हें उसके फादर को ये बताने से मना करती है। शिंगयुन की माँ कहती है कि अगर ये बात उसके फादर को पता चलेगी तो वो तहलका मचा देंगे, इसीलिए वो उन्हें बताएगी भी नहीं। शिंगयुन की माँ पूछती है कि शाके इतना बिजी है तो वो खाएगा क्या? शिंगयुन कहती है कि उसने इंस्टेंट फूड रख दिया है। शिंगयुन की माँ कहती है कि अगर शाके इंस्टेंट फूड खाएगा तो उसकी हेल्थ ख़राब हो जाएगी, इसलिए कल से वो उसके लिए खाना बना दिया करेगी। अगली सुबह ज़्यादा वैरायटी का खाना देखकर शिंगयुन पूछती है कि क्या कोई आ रहा है, तो उसकी माँ उसे साइड में लाकर कहती है कि ये शाके के लिए है। शिंगयुन खाना पैक कर लेती है और अपने फादर को झूठ बोल देती है कि वो अपने फ्रेंड्स के लिए भी ले जा रही है ब्रेकफास्ट। शिंगयुन चली जाती है। शिंगयुन शाके के घर का दरवाज़ा नॉक करने लगती है तो शिंगयुन के फादर को लगता है कि कोई उनका दरवाज़ा नॉक कर रहा है, तो वो बाहर जाते हैं और यहीं पे ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। So friends, that's it for this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। So friends, thanks for watching this video. Bye bye and take care of your health.